राहुल गांधी ने कोई फ्लाइंग किस नहीं दिया अगर दिया भी तो स्मृती इराणी ने उसे कैच क्यों किया राहुल को इराणी को फ्लाइंग किस देने की जरुरत नहीं है अगर वो मैट्रिमूनिल साइट पर आते हैं तो उनके लिए लड़कियों की लाइन लग जाईगी अरे ऐसा हम नहीं कह रहें बलकि ये मानना है आरजेडी प्रवक्ता सारीका पास्वान का पिछले कुछ समय से राहुल गांधी राजनीती के साथ साथ अपनी परसनल लाइफ को लेकर खूब सुर्ख्यों में है कॉंग्रस नेता सांसदी बाहाल होने के बाद जब पहली बार सदन में पहुँचे तो उनके स्पीच के अलावा उनका एक जश्चब ही खूब चर्चाओं में रहा केंद्रिय मंत्रे स्मृती राणी ने दावा किया कि राहुल ने सदन में फ्लाइंग किस दिया तब ही से पक्ष विपक्ष के नेताओं की तरफ से इस पर प्रतिक्रिया आ रही है अब आरज्यडी प्रवक्ता सारिका पास्वान ने रहुल गांधी को मैट्रिमोनियल साइट पर आ जानी की नसीहत दे दी है दरसल एक मेडिया हाउस से बात करते हुए आरज्यडी प्रवक्ता ने कहा कि राहुल गांधी को अब मैट्रिमोनियल साइट पर आ जाना चाहिए हमारे नेता लालू प्रसाद्यादव भी चाहते हैं कि राहुल गांधी जल से जल शादी कर लें इसके लिए अब उन्हें मैट्रिमोनियल साइट पर आ जाना चाहिए सारीका पासवान ने आगे कहा कि अगर राहुल गांधी मैचिमोनियल साइट पर आते हैं तो उनके लिए लड़कियों की लाइन लग जाएगी सारीका ने तो ये भी कह दिया कि राहुल गांधी को शादी के लिए बहुत सारी लड़कियां मिल जाएगी उन्हें सुरिती रानी को फ्लाइंग किस देने की जरुद नहीं है वो भला सुरिती रानी को फ्लाइंग किस क्यो देंगे नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24